गुडी पढ़वा का पर्व है जैसे आप लोग भी हूँ उत्षाव से मनाते हो पस्चिम भारत में और डेश बर में गुडी पढ़वा को नव वर्ष मानते हैं मैं आज समग्र देश को गुडी पढ़वा की बहुत बहुत सुपकामनाय और देता हूँ मित्रो आज जब मैं यहाँ हूँ तब सम्रूद्धी की देवी मालक्समी तूसु देवी भगवान महदेव को सीज जुका कर प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाद करना चाहता हूँ आज आसाम की भूमी पर आया हूँ मा कामख्य का असिर्वाद समग्र देश पर होता है मगर मा ने अपनी रहने की जगे तो आसाम के परवत पर ही तै की है निलांगत परवत पर बैठी हुई मा को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाद करना चाहता हूँ भाई और बेनों उन्नीस तारिक को आप सभी को तै करना है कि आने वाले पांच साल के लिए आपका मेंबर पार्लामेंट कौन होगा देश में कीज पार्टी की सरकार होगी और देश का नया प्रदान मंत्री कौन होगा आपके सामने दो विकल्प एक राहूल बाबा के नेत्रुत्व में इंडी एलायंस है और दूसरी और नरेंद्र मोधी के नेत्रुत्व में भारतिय जनता पार्टी है यह तरह करने के लिए वोटिंग करना है कि आने वाले पांच सल इस देश पर सासन मोधी जी करेंगे तिसरी बार प्रदान मंत्री बनेंगे और चार सो पार के लक्स के साथ फीर एक बार भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी भाई और बेनो अभी कुछ दिन पहले मैंने देखा राहूल बाबा कह रहे थे आसाम के कल्चर को हमें बचाना है मैं रहूल बाबा को कहना चाहता हूं पूछना चाहता हूं कि आपने क्या किया था आसाम के साथ आपकी दादी के समय से आपकी दादी के समय से आसाम को न्याय किया गया हजारों युवा असांती की रापर चले मारे गए सेकडों युवा मारे गए हजारों युवा मारे गए ये कॉंग्रेस पार्टी का पाप नरेंद्र मोदी जी ने दस से ज्यादा सांती समझोते करकर आसाम को सांत बनाने का काम किया 9000 युवा सरंडर करकर आज मेंस्रिम में आए हैं आसाम के सनमान की बात करते हो आपको गोपिनाज जी भी याद नहीं थे आपको भुपेन हजारीका भी याद नहीं थे भुपेन हजारीका को भारत रत्न देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी ने किया है आप आसाम की बात करते हो आसाम की सिमाओं को गुश पेट के लिए खुला चोर दिया था भारतिय जन्ता पार्टी की सरकाराई नरेंद्र मोदी सरकाराई और यहाँ पर आसाम में हैमंत विश्व सर्मा की सरकाराई मैं कह सकता हूँ बांगलादेश से परिंदा भी पैर नहीं मार सकता हमने घुसपेट को रोकने का काम किया है आप आसाम की बात करते हूँ मैं आपको बताता हूँ उग्रवाद हर्ताल आतंकवाद इसके खिला अलावे कुछ नहीं दिया था आसाम समझोता करकर आसाम के युवाओ का वादा पूरा नहीं किया हमने बोडो लेंड का समझोता किया सारे वादे दो साल के अंदर समाप्त कर दिये और मित्रो गेंडो को म भ्यान कॉंग्रेस के सासन में चला थे हैमन्त विश्व सर्मा की सरकार ने गेंडो को सुरक्सित करकर आसाम के टूरीजम को सुरक्सित किया और संकर देव और मादव देव की परंपरा सत्रों की भूमी जो गुस पेठिये कपजा पर बैठे थे आसाम सरकार ने बीजेपी स सरकार ने एक एक गुस पेठियों को नाकेवर काजी रंगा से समाप्त किया सत्रों की जमिन को भी मुक्ट कराने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है पर मित्रों आसाम के कल्चर की बात करें इतना बड़ा नेता जो मुगलों के सामने इतने वर्सों तक मुगलों को पराजित किया और लसीत बर्फुगन के लिए आसाम सरकार ने किया था सालों तक कॉंग्रेस की सरकार रही केंद्र में नरेंद्र मोदी आए या हैमन जी आए लसीत का गगन चुम्बी पूतला बना कर वो वीर पूत्र को सनमान देने का काम भारतिय जनता पार् सिर्फ असमिया में नई भारत की 23 बासाओं में लसीत बर्फुगन की कठाएं बच्चे बच्चे तक पहुँचाने का काम भारत ने किया मित्रो मैं आज आपको कहने आया हूँ आसाम के अंदर मोदी जी के दस साल विकास के दस साल रहे हैं आसाम के अंदर मोदी जी के दस साल के अंदर अनेक सांटिस समझोते हुए विकास का काम हुआ और मैं आज आपको कहना चाहता हूँ आसाम आने वाले देश में दिनों में देश के बाखी राज्यों की तरह एक विक्सित राज्य बनेगा इसका मुझे पूरा भरोसा है भाई और बेनों मुझे एक बात बताओ के राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जरा जोर से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था एक कॉंग्रेस पार्टी सालों से राम मंदिर को अटका कर बैठी दी मोदी जी के समय में ही जजमेंट भी आया भुमी बुजन भी हुआ और बाइस जन्वरी को राम लल्ला को अपने भव्य मंदिर में प्रस्ताफित करने का काम भी हो गया और मित्रों पहली बार 500 साल के बाद राम लल्ला राम नौमी के दिन अपने भव्य मंदिर में बैठे थे वो हम सब के लिए बहुत बड़ा हर्ज का विशय है भाई और बेनों मोदी जी ने नकेवला साम पूरे नौर्थीस को बदलने का काम किया है मोदी जी का एक वाक्य नौर्थीस के हर एक मत्ताता ने याद रखने जेता है देश का भाग्य तभी बदलता है जब नौर्थीस का भाग्य बदलता है आसाम का भाग्य बदलता है और देश का विकास तभी पूरा माना जाएगा जब आसाम का विकास होगा मित्रो इसी तहट पूरे आसाम में से 80% से अपसफा हटाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है और यहाँ पर सान्ती को स्थापित करने का काम किया है और आज मैं कॉंग्रेस के मित्रों को पूछने आया हूँ दस साल तक UPA की सरकार थी सोनिया मनमहुन की सरकार थी कॉंग्रेस सरकार ने आसाम को क्या दिया था 2004 से 2014 तक दस साल में आसाम के विकास के लिए सिर्फ और सिर्फ एक लाग बासट हजार करोड उपिया था एक और कॉंग्रेस की सरकार ने दस साल में एक लाग बासट हजार करोड उपिया दिया और दूसरी और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने एक लाग बासट हजार से बढ़ा कर चार लाग पंद्रा हजार करोड उपिया आसाम को देने का काम किया है इसके साथ साथ सड़क निर्मान के लिए 30 हजार करोड पचानले हजार करोड रेलवे के लिए और 10 हजार करोड एरपोर्टों के विकास के लिए दिया है और पूरे आसाम और नौर्थीश को कैंसर से मुक्त बनाने के लिए एक कैंसर के हस्पतालों का जाला बुना गया है और मैं आपको बताने वाला हूँ आने वाले दिनों में पांच साल में ऐसा समय आएगा कि आसाम से किसी को कैंसर के इलाज के लिए दिलनी नहीं जाना पड़ेगा बाकी देश से लोग यहां इलाज करने आएंगे इस प्रकार की वियोस्ता होगी मेडिकल कॉलेजों का जाला बुन लिया गया और मैं कहना चाहता हूँ मित्रों एंग गोहाती में बना तुमूलपुर में मेडिकल कॉलेज बना नलबाडी में पांच सो पिस्तर का अस्पताल बना पांच सो करोर से धूबरी में मेडिकल कॉलेज बना पांच सो करोर से कोकाजान में मेडिकल कॉलेज बना और करिम गंज का कॉलेज भी 24 तक पुरा हो जाएगा मोदी जी ने आसाम के गरिबों के लिए लगबग लगबग सारी समस्याओं का निवारन किया है 18 लाख लाबर थी किसान सन्मान निधी का फाइदा प्राप्त करते ही 55 लाख गरों में नल से जल पहुचा है 1 करोर 70 लाख लोगों को आयुशमान भारत के कारण 5 लाख तक का स्वास्त का पूरा खर्चा मिल रहा है और 43 लाख सोचाले बनाकर माताओ बेहनों को सन्मान करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है लगबग 2 करोर 30 लाख गरीबों को हर महिने 5 किलो अनाज प्रतिव्यक्ती फ्रीयो पोष्ट देने का काम नरेंद्र मोदी जीने किया है और 51 लाख माताओ को घैस का सिलिंडर देने का काम नरेंद्र मोदी जीने किया है इतरो कई सारी योजनाए भी लेकर आये हैं और मैं आज आपको बटाना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो डाखिल किया कॉंग्रेस ने अपनी मैनिफेस्टो में लिखा कि कॉंग्रेस पार्टी फिर से सरकार बनाएगी तो मुस्लिम परसनल लोको हम एस्टाबिलीस करेंगे और हमारे मुख्यमंत्री हैमन जी ने बाल विवा पर प्रतिबन लगाया उत्राखन में UCC लाया पर मित्रो एक कॉंग्रेस पार्टी वहां से नियतकती है वो कहती है कि कस्मीर से धारा 370 नहीं हटानी चाहिए लखिमपुरवालो मुझे बताओ धारा 370 हटानी चाहिए थी या नहीं हटानी चाहिए थी जोर से बोलो कस्मीर हमरा है या नहीं है कॉंग्रेस सद्यक्स के थे कस्मीर का बाकी देश से क्या लेना देना है कॉंग्रेस सद्यक्स को मालूम नहीं है ये देश की जंता इंच इंच को अपना मानने वाली है हम तो छोटे बच्चे थे थे हम गुजरात में नारा लगा थे थे कच्चो होया गोहाती अपना देश अपनी माटी और बित्रो एक कॉंग्रेसूर कर्चर से हैं जब चीन का हमला हुआ लड़ने की जगे वायू प्रवचन में जवालाल नहरू ने आसाम को बाई-बाई के द उन्हेंदा यह भूल नहीं सकती और परिवर्तन क्या है नरेंद्र मोधी की सरकार है चीन अपनी एक इंच बुमी पर भी कब जान नहीं कर सकता इस प्रकार का आसाशन नरेंद्र मोधी जी ने दिया है पूरा अरुना चल पूरा असाम 1922 को कभी भूल नहीं सकता और कर रखा और वापिस जाने के लिए मजबूर नरेन मोदी जी ने कर दिया पित्रो मैं आज अंत में इतना ही कहना चाहता हूं आसाम के पूरे नौर्थीज का हब है आसाम का विकास नौर्थीज का विकास भारत के विकास के साथ जुड़ा हुआ है 2014 में मोदी जी ने वादा किया था कि पूरे नौर्थीज को विक्षित बनाएंगे एक प्रदान मन्त्री नौर्थीज में 70 से ज़्यादा बार नौर्थीज की मुलाकात करने वाला मिला है वो नरेंद्र मोदी है और केंदर सरकार के मंत्रियों ने साथ सो से ज्यादा नौर्फिष्ट के राज्यों की मुलाकात की है नौर्फिष्ट में इस वार समय है săbhi की सभी सिटे NDA के साथियों को जिताने की आसाम की 14 सिटे हैं मैं आसाम के सभी मत्ता था भाई और बेनों को विनंती करता हूँ 14 में से बार सिटे देनी चाहिए मुझे बताइए ये बार कमल में लखिमपूर होगा क्या जरा जोर से बोलो होगा हैमन जी ने कहा है पाँच लाग से बड़ी लीड चाहिए जरा जोर से बोलो है पाँच लाग से ज्यादा लीड से जितेंगे आज से गाव गाव में घर गर में जाकर कमल का निसान और नरेंद्र मोदी जी की और भारत माता की तस्वीर लेकर पहुंच जाईए मोदी जी के संदे स्वाक्पन ये और 19 तारिक को पाँच लाग से ज्यादा वटो के साथ लखिमपुर की सीट को जिताए यही आप लोगों से अभ्यतना है मेरे साथ दोनों हाथ उठा कर जोर से भारत माता का जैकरा लगाए उठाईए दोनों हाथ मुठी भींच कर बोलिए भारत मता की जै इस्रीराम जै जै इस्रीराम